यूट्यूबर एल्विश यादव को जमानत मिली है। सत्रह मार्च से जेल में बंद था एल्विश यादव। पचास हजार के बेल बॉन्ड पर जमानत मिली है। गिरफ्तारी के छठे दिन जमानत मिली है। सांप के जहर कांड में गिरफ्तार हुआ था। तो फेमस यूट्यूबर एल्विश यादव को जमानत मिली है। सत्रह मार्च से जेल में वो बंद था। पचास हजार के बेल बॉन्ड पर ये जमानत दी गई है। गिरफ्तारी के सत्रह मार्च से जेल में बंद था एल्विश यादव। पचास हजार के बेल बॉन्ड पर जमानत मिली है। गिरफ्तारी के छठे दिन जमानत मिली है।
हुई थी, ऑनरेबल कोर्ट ने ऑर्डर पास कर दिया है, उनको जमानत मिल गई है ऑनरेबल कोर्ट से। पचास पचास हजार की दो श्योरिटी पे जमानती दाखिल कर दिए जाएंगे और रिलीज हो।
सर, कब तक उम्मीद करें कि वो जेल से बाहर आ जाएंगे?
देखिए, अभी हमें प्रोसीडिंग करने तो जमानती भरने की जितना भी जल्दी होगा आ जाएगा।
सर, बेल के लिए आपने क्या आर्गुमेंट दिया था, उनको क्यों बेल मिलना चाहिए?
सर परवाना वगैरह।
आर्ग्यूमेंट्स हमारा यही था कि झूठा फंसाया गया है, उससे कोई सब्सटेंस बरामद नहीं था एन डी पी एस act का, और जो पूर्व में जिससे बरामद था राहुल से, उसको बेल पूर्व में ऑनरेबल कोर्ट से मिल चुकी है।
ये कब निकलेंगे जेल से बाहर?
देखिए, अभी हमें प्रोसीडिंग पूरी हो जाए कोर्ट की, बेल के बाद और प्रोसीडिंग्स होती हैं ऑनरेबल कोर्ट की, उसमें जमानतियों को हम श्योरिटी जो दाखिल करेंगे उसके बाद रिलीज ऑर्डर कोर्ट से जाएगा, उसकी हम तैयारी करते हैं।
सर उसके दो दोस्त जो
उनकी भी बेल हो गई है जी,
उनकी बेल हो गई, परवाना वगैरह।
उनके भी पचास पचास।
नोएडा से टोटल न्यूज के संवाददाता शिव त्यागी हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। ज्यादा जानकारी के लिए सीधे उनका रुख करेंगे। शिव, यूट्यूबर एल्विश यादव को जमानत मिली है, राहत भरी खबर है उनके लिए, क्या जानकारी है?
देखिए, आज सुबह से ही जो उनके वकील हैं कोर्ट में थे और ऐसे में सुनवाई हुई दोपहर तक। इस मामले में उनकी तरफ से जो भी दस्तावेज थे वो जमा किए गए। वही दोपहर तक, दोपहर के बाद जो तमाम दस्तावेज थे वो कोर्ट में इनको सबमिट किया गया। फैसला जो था वो सुरक्षित रखा गया और करीब चार बजे के आसपास जो है ये फैसला सुनाया गया कि उनको यहाँ पे बेल दी गई है। और ऐसे में जो उनके दो अन्य साथी थे, जो विनय और ईश्वर, जिनको बीस तारीख के आसपास यहाँ पे पुलिस की तरफ से गिरफ्तार किया गया था, उन लोगों को भी यहाँ पे जमानत दी गई है। पचास पचास हजार के जो मुचलके हैं उसके आधार पे इनको यहाँ पे जमानत दी गई है, क्योंकि जिस तरीके से एन डी पी एस जो एक्ट है उसमें बदलाव किया गया था उसकी धाराओं में, तो उसके बाद से ये बात सामने आ रही थी कि एक बड़ी राहत जो है वो एल्विश यादव को मिल सकती है। एन डी पी एस की जो धारा बाईस है, बीस थी, उसको हटाकर बाईस कर दिया गया, जिसके बाद से उनको इस धारा के आधार पे यहाँ पे जमानत मिली है। फिलहाल दो दो जमानती जो है वो उनके आधार पे यहाँ पे जो तमाम फॉर्मेलिटीज है अब उसको पूरा करना होगा, उसके बाद से एल्विश यादव को जो है जेल से रिहा हो जाएगी। लेकिन एक बड़ी राहत जो है वो एल्विश यादव को होली से पहले यहाँ पे दी गई है।
ठीक है शिव, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए।
ये।
तो सत्रह मार्च से जेल में बंद था एल्विश, अब उसे राहत मिलती नजर आ रही है, जमानत मिली है।